तो hey guys, welcome back to my channel. एक तरफ है realme 8 और एक तरफ है redmi note 11 और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये दोनों में से आपके लिए कौन सा फ़ोन अच्छा होगा अगर आप एक अच्छा फ़ोन खरीदने के लिए सोच रहे हैं तब। इसके लिए वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। अगर आप मेरे channel पर पहली बार विजिट किए हैं तो channel को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं भी अपने channel पर इसी तरीके का कंटेंट अपलोड करते रहता हूं। तो बात करते हैं इस फ़ोन में डिस्प्ले का। तो इस फ़ोन का डिस्प्ले जो साइज़ है साढ़े छः इंच है दोनों में, और इस फ़ोन में आपको I P S L C D display देखने को मिलता है और एमोलेड डिस्प्ले इसमें आपको देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, यहाँ पर एडिटिंग में थोड़ा प्रॉब्लम हो चुका था। अगर कैमरा की बात की जाए तो realme 8 फ़ोन में आपको 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा है, लेकिन redmi note 11 में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं फ्रंट कैमरा यानी सेल्फी कैमरा की। तो realme 8 में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और redmi note 11 में भी आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो कैमरा के मामले में दोनों फ़ोन बढ़िया है। अगर नेटवर्क की बात की जाए तो realme 8 आपका 5G phone है और redmi note 11 भी आपका 5G phone है। तो नेटवर्क में दोनों फ़ोन 5G है और सेवन फाइव जी नेटवर्क बैंड को सपोर्ट करता है, तो और भी अच्छी बात है। अगर बात किया जाए बैटरी का तो आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी realme 8 फ़ोन में भी मिलता है और redmi note 11 में भी आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है और दोनों फ़ोन जो है 33 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो फ़ोन आपका बहुत ही जल्द चार्ज होने वाला है। Realme 8 फ़ोन का कीमत है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपया अगर चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ खरीदते हैं तो। लेकिन redmi note 11 को अगर आप चार चौंसठ में खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर देने होंगे चौदह हज़ार रुपया। तो प्राइस के अनुसार दोनों फ़ोन अच्छा है। अगर बात की जाए प्रोसेसर की तो realme 8 और redmi note 11 में आपको एक ही प्रोसेसर MediaTek Dimensity 810 को लगा दिया गया है। अगर बात किया जाए realme 8 और redmi note 11 में वीडियो कैप्चर की तो दोनों फ़ोन में आप ten eighty thirty F P S पर वीडियो को रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, जो क्वालिटी में काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन फोर की सपोर्ट नहीं करता। अगर बात करें ये दोनों फ़ोन में वजन यानी वेट का तो realme 8 जो है 190 ग्राम का है, लेकिन redmi note 11 195 ग्राम्स का है। तो देखिएगा आपका कौन अच्छा है। अगर बात करें कि realme 8 और redmi note 11 में क्या आपको फिंगरप्रिंट और फेस लॉक मिलता है, तो हाँ जी, आपको फिंगरप्रिंट भी मिलता है और फेस लॉक भी मिलता है और साइड फिंगरप्रिंट भी आपको देखने को मिलता है। अब बात की जाए कि realme 8 और redmi note 11 में आपको कैसा स्पीकर मिलता है, तो दोनों में आपको लाउड स्पीकर मिलता है जो गाना सुनने में काफ़ी अच्छा है और काफ़ी तेज़ आवाज़ है। तो अब बात करते हैं कि दोनों में से कौन सा फ़ोन अच्छा है। तो मेरी माने तो आप redmi note 11 को खरीदेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे फैशन दिए गए हैं और कैमरा क्वालिटी भी आपका अच्छा है, अल्ट्रा वाइड कैमरा को ऐड किया गया है। बैटरी की बात की जाए तो 33 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिलता है। तो आप redmi note 11 फ़ोन को खरीद सकते हैं अगर मेरी बात को मानते हैं।